रखा जी नमोश्कार नमोश्कार वदनमंत्री जी आपका बहुत धर्णेवात शबार प्रोथ में आपना के सुपेच्छा जानाई आप एक बड़ा दाइत्व निभाने जा रही है इसे में कैसा लग रहा है बहुत अच्छा लग रहा है और आपका हाथ मेरे सर पे है मेरा सं मेरे सर पे है रेखा जी मुझे आपका मेसेज मिला था मैं यह था संपव कोशिस करता हूं कि बीजेपी कारकरताओं से बात करता रहूं मैं जानता हूं आप बंगाल की विपरित राजनितिक परिस्तितियों में प्रचार कर रही है जब आपका नाम गोशित हुआ तो क्या को क्या क्या परितितियों का सामना भी करना पड़ता होगा क्या हो रहा है मैं जरा पूरा चित्र समझना चाहता हूं हम इलक्षा नहीं दे पाई हम चाहती है पुरा सुरक्षा की साथ बोट दे पाए हम बोट दे पाएंगे संद्सकली की मावेन और भी खूश होगा और आपका बहुत बहुत धन्यवाद क्यूंकि आप हमारे साथ आई मुझे पूरा विश्वास है आपकी बाद इलेक्षन कमिशन तक जरूर पहुंचेगी और इलेक्षन कमिशन सभी मत्दाता मत्दान कर पाए इसके लिए पूरा प्रभन करेगा और इलेक्षन कमिशन निस्पक्ष मत्दान हो इसके लिए हमेशा प्रतिवत होता है हम भी कार से सरकारों ने वहवार किया है लेकिन देखा जी जब ये आपका नाम गोशित हुआ आपको चुनावक में केंडिडेट बनाया वो जब समाचार मिला तो आपके पडोस में अडोस में और आप जी इतना बड़ी लड़ाई लड़ी हो सब में क्या मैसेज गया सबका कैसा र वीडियो कॉल से मैसेज देजा उन लोगों ने जो किया तो टी एलसी की बुलाने पर किया है उन्होंने जो जवस्ती करवाई गई है और नहीं होगा जो किया उनके लिए उन्होंने मापी मांग रही है तो हमारे कोई उनका उपर कोई दुश्मानी नहीं है क्योंकि वो हमा हमारे माँ बैन हमारी भाई बाप हैं हम तो सब के लिए लड़ेंगे क्योंकि उन्होंने हमारी लिए लड़ेंगे जो जमीन जो सन्मान लोटाए जाए इसके लिए पूरा कुशिश करेंगे रेखा जी अभी जो मैं सुन रहा हूँ आपको मुझे लगता है कि भारती जन्ता पार्टी ने आपको उमीदवार बना करके बहुत बड़ा काम किया है क्योंकि राजनीती में बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो ये कहेंगे जिसने आपका विरोत किया उसका भी भला हो और मैं स ये आप बहुत बड़ी बात पता रही हो और मैं सच पतात हूँ देश जब जानेगा कि रेखा पात्रा इस विचार के रखती हैं और सारा देश आप पर गरव करेगा मुझे बहुत अच्छा लगा आपके विचार सुन करके रेखा जी मुझे पता लगा है कि बसीहाट में जनता विशेश रूप से महलाए ये आपको बहुत सने दे रही है और अब जब चुनाओं के मैदान में उतरी है तो अब क्या बाता वरन है उनकी घर की बेटी हूं में और उन्होंने मुझे चाहती है ये सुनकर बहुत कुछ हूं में और इलेक्शन पे उतर के हमें लग रहा है उनका पूरा सापर्ट मिलेगा मुझे और उन्होंने जब पुरा सपर्ट करेंगे तो ना हम उनके लिए और भी कुछ कर पाएंगे और हम भी गरीब गरीब करकी लड़की हों, किसी की घर की बेटी बहु हों तो यही बोलूंगा मेरे पती भी तामिल नाडू चेड़ना यूदर काम करती है हमारा फैमिली में बहुत दुख बहुत परिश्रम करके उनका हमारा संगसर चलती है तो हम चाहेंगे, सबके लिए कूछ ि अएयसे करेंगे जो बाहर ना जाना पड़े सबको इधर कंपानी मिले, इधर काम करें और हमारा इधर से बेंगल से बाहर ना जाना पड़े इसलिए हम पूरा कवशिश करेंगे आपका जो आत्मविश्वास है न आप जुरूर दिल्ली पहुचोगी और आप जुरूर चुनाव जित करके आओगी देखा जी संदेज खाली में आपने इतनी बड़ी लड़ाई-लड़ी है आप एक प्रकार से शक्ति स्वरूपा है आपने इतने ताकत्वर लोगों को जेल बेच दिया आपको अंदाजा है कि आपने कितने बड़े साहस का काम किया है हमारा संदेज कली की मावेन की पुरा सापोट थी इसलिए हम यह कर पाई सब और उनकी सापट से आगे भी रास्ता चलेंगे हम और उनकी साथ लेकर चलेंगे रास्ते हम राम जी की तरह एक भाई एक बाप हमारी मिला है तो हम आपका छोटे बेटी की तरह हमारा साथ रहेगा रेखाई जी हम सब मिल करके माताव बहनों के सम्मान के लिए और सिर्फ बशिराट ने पूरे बंगाल के लिए वहां के सम्मान के लिए वहां के गवरों के लिए हमारी यह लड़ाई है और आप तो एक मेहनत कर्ष परिवार से हैं बहुत मद्दूरी करके गुजरा करती हैं और इतना बड़ा सालवजिनिक जीवन का जिम्मा मिला है बहुत बड़ा अंतर आया होगा लेकिन मैं आपको विश्वात दिलाता हूँ कि मैं पूरी तरह आप लोगों के साथ रहूँगा व्यक्ति के दुरुप से भी मैं आप सबकी चिंता करूँगा रेखा जी, मुझे बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके और आपका जो उत्सा देख रहा हूँ वो मुझे बहुत प्रसंता हो रही है कि बंगाल तो सक्ती पुझा की भूमी है, दुरुपुझा की भूमी है और आप उसी सक्ति का प्रिया है आप जिस मैनत से जिस हिंबत से काम कर रहे हैं वो बड़ी बात है संदेश खाली की महिलाओं के आवाज को देश के सामने उठाना ये कोई सामाने बात नहीं है और आपने जो साहस दिखाया है वो देखकर लग रहा है कि इस बार बंगाल के नारी शक्ति विशेस रूप से हमें आशिरवाद देगी बंगाल की उजवल बविश के लिए आशिरवाद देगी मैं जरूर कहूंगा कि जितना हो सके पस्चिम बंगाल के लोगों के बीच केंदर की बीजेपी सरकार के काम का इतनी बात जुरूर पहुंचाईए और अभी वहाँ जिस टीमसी पार्टी की सरकार है उससे तो लोग बहुत परिशान है बीजेपी सरकार की कितनी ही योजनाओ वहाँ टीमसी सरकार लागूई नहीं होने देती आप लोगों के बीच जाकर ये भी बताईए कि कैसे महां की टीमसी सरकार सरकार की योजनाओं में करप्शन कर रही है और अपना करप्शन छिपाने के लिए केंदर सरकार की योजनाओं के नाम भी बदल देती है पार्टी का एक-एक करकरता आपके साथ है और मेरी आपको बहुत-बहुत शुब कामना है सर अमारा संदेशकली में तो अभी 2011 से बहुत चूरी कर रहा है तना चूराये जा रही है तो किसी की पुरा साधी नसाथ से वोट दिये जाती तो आज ये दिन ना देखना पड़ती हम लोग भी चाहती हैं पूरा साधी नेता के साथ हमवोट देए और हमारी मा बैन की संमान रुका करें इसे नहीं, ना मारा जाए ये, पुरा तरफ पूरा दरिक से हम देखेंगे और जो भाइवों को मारा जाए रहे है, वो अढ़न काल दरिकि अंगर कालन द likesना पूरे तरफ से देखेंगे, उनकी साथ ऐसे दुरगटों ना पैसे ना गटि आपकी ये जो हिम्मत है ना इश्वर भी आपके साथ रहेगा रिखाजी मेरी बहुत शुंप कामना है आपको हिम्मत के साथ आगे बढ़िए बहुत-बहुत धन्यवाद बेल्वाट